नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में शिक्षकों की बहुत बड़ी भर्ती चल रही है। आपको बता दें कि बीपीएससी यानी कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा दो चरणों में लगभग दो लाख अड़तालीस हजार के आसपास शिक्षकों की बहाली की गई है। और आपको हम बता दें कि इस परीक्षा में लाखों लाख कैंडिडेट भाग लिए और गड़बड़ी करने की भी कोशिश की गई। आयोग के द्वारा सारे वो उपाय किए गए जिनसे किसी भी तरह की गड़बड़ी ना हो पाए, स्कॉलर गैंग इसकी आ, इसमें जो है सेंधमारी ना कर पाए। बावजूद इसके बहुत सारे लोग पकड़े भी गए जो परीक्षा के दौरान गड़बड़ी कर रहे थे। और आपको बता दें कि आयोग ने फिर से फिर से उनचास लोगों को आजीवन डिबार किया है, आजीवन बीपीएससी में होने वाली परीक्षाओं के लिए प्रतिबंधित कर दिया है। अब वो कभी भी परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। आपको बता दें कि कल रात को ही आयोग के द्वारा 49 कैंडिडेट्स के रोल नंबर, उनके नाम, उनके पिता का नाम और जन्म तिथि सहित सूची जो है आयोग की वेबसाइट पर डाल दिया गया। तो आपको बता दें कि हम बीपीएससी के द्वारा जो परीक्षा ली गई इसके द्वारा इसके दौरान न जाने कितने कैंडिडेट्स को आजीवन बैन किया गया, एक साल के लिए बैन डिबार किया गया, पांच साल के लिए डिबार किया गया, तीन साल के लिए डिबार किया गया। वजह रही है, वजह स्कॉलर गैंग के रूप में बैठना, आ, गलत कागजात देना या फिर जो प्रावधान किए गए थे शपथ पत्र देने को लेकर वो नहीं दिए गए। शपथ पत्र दिए गए तो उसमें जो स्पष्टीकरण मांगा गया था वो संतोषजनक जवाब नहीं दिया गया। तो बहुत सारे ये वजह बनी जिनके कारण लगभग देखा जाए तो सात आठ सौ के आसपास कैंडिडेट को दंडित किया गया है और ये अभी तक का सबसे बड़ा दंड है, उनचास लोगों को आजीवन बीपीएससी के किसी भी परीक्षा में शामिल होने से डिबार कर दिया गया है, प्रतिबंधित कर दिया गया है। वो किसी भी बीपीएससी के परीक्षा में शामिल नहीं हो सकते हैं। तो आयोग लगातार जो है वो कार्रवाइयां करते जा रहा है। वैसे लोग जो आयोग की छवि को धूमिल करने का प्रयास किए हैं, गलत बयानी किए हैं, गलत गलत आरोप लगाए हैं, उन सभी से स्पष्टीकरण मांगा गया और संतोषजनक जवाब नहीं होने के कारण उन पर कार्रवाइयां भी की गई है। और हो सकता है कि ये सूची आगे भी बढ़ते रहे, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो परीक्षाओं के दौरान परीक्षा में गड़बड़ी या किसी न किसी तरीके से परीक्षा को दूषित करने का प्रयास किए हैं या फिर आयोग की छवि पर उंगली उठाते रहे हैं। तो उनचास लोगों की सूची जो है आयोग के द्वारा जारी की गई है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।